इस वीडियो में आज हम आपको एक ऐसे ही रहस्य के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा। दरअसल आज हम एक रहस्यमयी विमान के बारे में बात करने जा रहे हैं जो अपने उड़ान भरने के करीब 37 साल बाद लैंड किया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अमेरिका के न्यूयॉर्क से साल 1955 में एक विमान ने उड़ान भरी थी। विमान 914 में कुल 57 यात्री सवार थे जो न्यूयॉर्क से मियामी जा रहे थे, लेकिन वह विमान मियामी पहुंचा ही नहीं, जबकि आज के समय में भी एक साधारण विमान न्यूयॉर्क से मियामी तक पहुंचने में औसतन साढ़े तीन घंटे का समय लेता है। लेकिन यहां हम साल 1955 की भी बात करें तो अधिकतम फाइव घंटे में विमान को मियामी पहुंच जाना चाहिए था, लेकिन पूरी दुनिया उस वक्त दुविधा में पड़ गई जब 1955 में गायब हुआ विमान 914 37 साल बाद पैरोटोस बेनोजोला एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली बात यह थी कि इस विमान के बारे में एयरपोर्ट के कंट्रोल टावर में भी कोई जानकारी नहीं थी। लेकिन लैंडिंग के कुछ ही देर बाद इस विमान ने एक बार फिर उड़ान भरी और कुछ देर बाद आसमान में फिर लापता हो गया, जिसके बाद से दोबारा उस विमान का कोई पता नहीं चल पाया है। लापता विमान की खोज के लिए आज भी कई तरह की कोशिशें की जा रही हैं। पैरोटोस बेनोजोला एयरपोर्ट पर मौजूद स्टाफ ने बताया कि विमान में बैठे लोग काफी घबराए हुए थे। हालांकि इस रहस्य में कितना सच है और कितना झूठ इस बारे में कहना काफी मुश्किल है। ऐसे और रहस्य देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।